बरसों बाद बॉलीवुड पर बोले सनी देओल, बोले ऐसा कि खोल दी सारी पोल। नमस्कार, मैं हूं रोहित भामला और आप देख रहे हैं reporter ji. Koffee with Karan season 8 के Episode 2 में इस बार अभिनेता सनी देओल और बॉबी देओल सोफे पर बैठे थे। ये एपिसोड लोगों को काफी पसंद आ रहा है। कॉफ़ी विद करण के गुरुवार के एपिसोड में होस्ट करण जौहर ने कबूल किया है कि उन्होंने और उनकी टीम ने शो के मौजूदा आठवें सीजन के कुख्यात रैपिड फायर राउंड को वास्तव में धीमा कर दिया है। सीजन के दूसरे एपिसोड में उत्साह कुछ स्पष्ट था, जिसमें अभिनेता भाई सनी देओल और बॉबी देओल कॉफी काउच पर बैठे थे। एकमात्र थोड़ा गपशप वाला हिस्सा शायद अभी भी सनी का रैपिड फायर राउंड था। करण ने उससे अपने साथियों की एक अच्छी गुणवत्ता और एक बुरी गुणवत्ता की सूची बनाने के लिए कहा था। सनी से सबसे पहले शाहरुख खान के बारे में पूछा गया, जिनके साथ उनकी लंबे समय से विवाद चल रहा था, जिसे हाल ही में सुलझाया गया है। सनी ने कहा कि उन्हें यह पसंद है कि शाहरुख खान कितने मेहनती है, लेकिन उन्हें नापसंद है कि उन्हें अभिनेताओं को एक वस्तु बना दिया है। उनकी प्रतिक्रिया सुनकर करण ने कहा, हे भगवान। सनी शाहरुख खान की कई ब्रांड डील की ओर इशारा कर रहे थे। वह स्टील की छड़ी से लेकर घरेलू सामान और यहां तक कि इलायची तक हर चीज के चेहरे हैं। अक्षय कुमार के बारे में पूछे जाने पर सनी ने कहा कि उन्हें यह पसंद है कि वह कितने अनुशासित है, लेकिन उन्हें यह नापसंद है कि वह हर साल बहुत सारी फिल्में करते हैं। इस साल अक्षय कुमार की सेल्फी, ओ एम जी टू और मिशन रानीगंज रिलीज हुई है। उनकी लगभग आधा दर्जन फिल्में भी पाइपलाइन में हैं। इनमें welcome to jungle, Hera Pheri 3, Soorarai Pottru remake, Bade Miyan Chote Miyan और सिंघम अगेन शामिल है। जब सनी से सलमान खान के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि उन्हें बड़ा दिल पसंद है, लेकिन उन्हें यह नापसंद है कि वो हमेशा हर किसी को बॉडी बिल्डर बनाने की कोशिश करते हैं। बॉबी ने मामू सलमान खान के बारे में भी बात की और बताया कि कैसे उन्होंने रेस 3 में एक भूमिका की पेशकश की। सलमान ने जाहिर तौर पर उन्हें फोन किया था और पूछा, शर्ट उतारेगा। सनी और बॉबी देओल अपने करियर में पुनर्जन्म का आनंद ले रहे हैं। सनी की गदर 2 इस साल की सबसे बड़ी हिट फिल्मों में से एक थी और बॉबी देओल ने आश्रम, क्लास ऑफ 83 और लव हॉस्टल में अपनी भूमिका के लिए आलोचनाओं की प्रशंसा अर्जित की है। फैंस उन्हें रणबीर कपूर के साथ एनिमल में देखने के लिए भी उत्साहित है। ऐसी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए Reporter Ji. धन्यवाद।